RP Tech में आपका स्वागत है। आइए दोस्तों आइए, नए वीक की शुरुआत हो चुकी है और हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं एकदम कमाल की ताजा खबरें। लाइक करिए, सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए, जिससे टेक्नोलॉजी रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन हो आपके पास सबसे पहले। तो आज की tech news शुरू करते हैं। पहली खबर की शुरुआत करते हैं आईकू से। iqoo neo eight series कहा जा रहा है बहुत ही जल्दी भारत में लॉन्च होगी। जी हाँ, क्योंकि iQOO neo eight, iQOO neo eight Pro ये जो दोनों ही स्मार्टफोन है वो गूगल सपोर्टेड डिवाइस लिस्ट पर आ चुके हैं, यानी इसका लॉन्चिंग जो वो काफी ज्यादा नजदीक है। अब देखते हैं कि भाई iQOO neo eight series हमें कितनी जल्दी भारत में देखने को मिल जाती है, किस कीमत पर क्या स्पेक्स के साथ इसे लॉन्च किया जाता है, इस बात का इंतजार है। जी हाँ, वीवो की बात करते हुए वीवो ने अपने दो नए स्मार्टफोन को लॉन्च कर दिया है, Vivo Y thirty six four G, Vivo Y thirty six five G, और ये दोनों ही स्मार्टफोन को इंडोनेशिया में लॉन्च किया गया है। जी हाँ, और ये दोनों स्मार्टफोन की अगर कुछ स्पेक्स के बारे में बात की जाए तो ये six point four four inch की F H D plus I P S L C D display देखने को मिल जाती है नाइंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। चिपसेट की बात करें तो भाई Vivo Y thirty six four G smartphone में हमें Qualcomm Snapdragon six eighty chipset का इस्तेमाल देखने को मिल जाता है, जबकि Vivo Y thirty six five G smartphone में MediaTek Dimensity six thousand twenty chipset का इस्तेमाल देखने को मिल जाएगा। Eight G B RAM, two fifty six G B storage, eight G B virtual RAM और देखने को मिल जाती है, यानी technically sixteen G B RAM, two fifty six G B storage हो जाएगा। कैमरे की बात करते हुए fifty plus two megapixel dual rear camera setup, sixteen megapixel front selfie camera, five thousand M A H battery, forty four watt fast charging support, Android thirteen out of the box, side mounted fingerprint scanner, I P fifty four rating and N F C का भी सपोर्ट देखने को मिल जाता है। और ये दोनों ही स्मार्टफोन कहे जा रहे हैं बहुत ही जल्दी भारत में लॉन्च होने वाले। रिपोर्ट के अनुसार कहा जा रहा है कि भाई नेक्स्ट मंथ के फर्स्ट वीक में लॉन्च हो जाएंगे भारत में। और ये जो स्मार्टफोन है इसकी कुछ प्राइस अट्ठारह से बीस हजार रुपए के आसपास देखने को मिल सकती है। अब देखते हैं कि भाई ये दोनों स्मार्टफोन हमें कितनी जल्दी भारत में देखने को मिल जाते हैं, किस कीमत पर इसे लॉन्च किया जाता है, इस बात का इंतजार है। जी हाँ, एक काफी बेहतरीन खबर निकल कर आ रही है हमारी इंडियन गवर्नमेंट की ओर से, जहां पर कहा जा रहा है कि बहुत ही जल्दी एक नया रूल लागू होने वाला है, जहां पर आपको आपका मोबाइल नंबर शेयर नहीं करना है। अगर आप कोई भी प्रोडक्ट को खरीदते हो ऑफलाइन रिटेल स्टोर से, अगर शॉपकीपर आपसे आपका खुद का नंबर मांगता है तो भी आपको शेयर नहीं करना है। तो ये कुछ नया रूल्स आने वाला है जो कि जिसका बहुत ही जल्दी अनाउंसमेंट किया जाएगा हमारी इंडियन गवर्नमेंट की ओर से। वाकई काफी बेहतरीन खबर है। आपको ये खबर सुनकर कैसा लगा, क्या सोच है आपकी इसके बारे में, कमेंट में जरूर से बताइए। टेक्नो की बात करते हुए टेक्नो ने अपनी कैमोन ट्वेंटी सीरीज को भारत में लॉन्च कर दिया है, जहां पर हमें तीन स्मार्टफोन देखने को मिल जाते हैं, Tecno Camon twenty, Tecno Camon twenty Pro, Tecno Camon twenty Premier. और बात करते हैं tecno Camon twenty की, तो भाई ये स्मार्टफोन में हमें सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन इंच की F H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। MediaTek Dimensity G eighty five chipset का इस्तेमाल देखने को मिल जाता है। और ये स्मार्टफोन में अगर कैमरे की बात करते हैं तो sixty four plus two megapixel dual rear camera setup देखने को मिल जाएगा, thirty two megapixel front selfie camera, Eight G B RAM, two fifty six G B storage, Android thirteen out of the box देखने को मिल जाएगा, five thousand M H battery, thirty three watt का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट। और ये स्मार्टफोन की अगर कीमत की बात करें तो इसे लॉन्च किया गया चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस टैग से। तो वैसे काफी एग्रेसिव कीमत पर इसे लॉन्च किया गया टेक्नो की ओर से। आपको इस स्मार्टफोन की कीमत कैसी लगी, क्या सोचे आपकी इसके बारे में, कमेंट में जरूर से बताइए। वही वीवो की बात करते हैं, Vivo S seventeen series launch होने वाली इकतीस मई को चाइना में, जहां पर यही इवेंट में कहा जा रहा है Vivo Air Pro T W S को भी लॉन्च किया जाएगा। और यही जो टी डब्ल्यू एस इसकी थोड़ी बहुत रूमर्स, स्पेक्स एंड डिजाइन निकलकर बाहर आ चुकी है। जी हाँ, और ये जो टी डब्ल्यू एस है जिसमें हमें दो कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाएंगे, व्हाइट एंड ब्लू। और यही टी डब्ल्यू एस के अगर कुछ रूमर्स स्पेक्स के बारे में बात की जाए तो कहा जा रहा है कि ये टी डब्ल्यू एस में हमें fourteen point two M M के डायनेमिक ड्राइवर देखने को मिल जाएंगे, Deep X two point zero stereo sound effect देखने को मिल जाएगी विद थ्री डी ऑडियो। तो ये काफी बेहतरीन बात है। और ये जो टी डब्ल्यू एस है जिसमें हमें अप टू थर्टी आवर्स तक की बैटरी लाइफ भी देखने को मिल जाएगी। अब देखते हैं कि भाई ये जो नए टी डब्ल्यू एस है इसे वीवो की ओर से किस कीमत पर लॉन्च किए जाते हैं, इस बात का इंतजार है। जी हाँ, एसर की बात करते हुए एसर ने अपने स्विफ्ट एंड प्रीडेटर सीरीज के अंदर कुछ नए लैपटॉप्स को लॉन्च कर दिया है। अभी फिलहाल इसे नॉर्थ अमेरिका में लॉन्च किया गया है। कहा जा रहा है बहुत ही जल्दी ये जो लैपटॉप्स है वो हमें भारत में भी देखने को मिल जाएंगे। और ये लैपटॉप की अगर कुछ स्पेक्स के बारे में बात की जाए तो acer swift edge sixteen, जिसमें कहा जा रहा है कि भाई A M D Ryzen seven thousand forty series के चिपसेट का इस्तेमाल किया गया है और A M D Radeon seven eighty M graphics का इस्तेमाल देखने को मिल जाता है। और जबकि बात करते हुए acer predator triton sixteen की, जिसमें कहा जा रहा है कि भाई न्यूली लॉन्च किए गए इंटेल के थर्टीन जेन के कोर प्रोसेसर का इस्तेमाल देखने को मिल जाता है और Nvidia GeForce four thousand seventy graphic card का भी इस्तेमाल किया गया है। और यही लैपटॉप की अगर कीमत की बात करें तो जो शुरुआती लैपटॉप की कीमत है वो कुछ बारह सौ निन्यानवे डॉलर है, यानी इंडियन करेंसी हिसाब से अगर कन्वर्ट किया जाए तो कुछ एक लाख उनपचास हजार रुपीज के आसपास हो जाता है। और ये जो लैपटॉप है जिसकी स्विफ्ट एंड प्रीडेटर सीरीज बहुत ही जल्दी भारत में भी आने वाली है। अब देखते हैं कि भाई कितनी जल्दी ये लैपटॉप की सीरीज हमें भारत में देखने को मिल जाती है, इस बात का इंतजार है। जी हाँ, पेबल की बात करते हुए उन्होंने अपनी एक नई स्मार्ट वॉच को भारत में लॉन्च कर दिया है जिसका नाम है pebble cosmos vault smart watch. और यही स्मार्ट वॉच की अगर कुछ फीचर्स के बारे में बात की जाए तो वह वन पॉइंट फोर थ्री इंच की हमें एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, ब्लूटूथ कॉलिंग फीचर मिल जाएगा, स्मार्ट ए आई वॉइस असिस्टेंट देखने को मिल जाएगा, multiple sport mode, multiple smart watch faces, H R tracking, S P O two monitoring, यानी सारे भारी भरकम फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। एंड सबसे बेहतरीन बात है कि भाई एक साल की वारंटी भी मिल जाती है। और यही स्मार्ट वॉच की अगर कीमत की बात करें तो इसे लॉन्च किया गया दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस से। अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो मिंत्रा की वेबसाइट हो गई, पेबल की खुद की वेबसाइट है वहां से, या फिर इसे आप फ्लिपकार्ट पे भी चेकआउट कर सकते हो। जी हाँ, सैमसंग की बात करते हुए Samsung Galaxy F fifty four five G ये जो स्मार्टफोन है वो बहुत ही जल्दी लॉन्च होने वाला है और यही स्मार्टफोन के लॉन्चिंग से पहले इसकी पूरी की पूरी स्पेक्स निकलकर बाहर आ चुकी है। जी हाँ, यही स्मार्टफोन में हमें सिक्स पॉइंट सेवन इंच की F H D plus AMOLED display देखने को मिल जाएगी वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। एक्सिनोस थर्टी एटी चिपसेट का इस्तेमाल किया गया है। अगर कैमरे की बात करें तो वही one hundred eight plus eight plus two megapixel का ट्रिपल रियर कैमरा सेटअप देखने को मिल जाएगा, जबकि thirty two megapixel front selfie camera देखने को मिल जाएगा। Eight G B RAM, one twenty eight G B storage, eight G B RAM, two fifty six G B storage, ऐसे दो वेरिएंट देखने को मिलने वाले हैं। जहां पर अगर बात करते हैं बैटरी की तो भी six thousand M A H की बैटरी देखने को मिल जाएगी ट्वेंटी फाइव what के फास्ट चार्जिंग सपोर्ट के साथ। Android thirteen out of the box देखने को मिल जाएगा। और ये स्मार्टफोन की प्राइस कही जा रही है कुछ पैंतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए से शुरू होगी। अब देखते हैं कि भाई ये जो स्मार्टफोन है वो हमें कितनी ही जल्दी देखने को मिल जाता है, स्पेशली इसे किस कीमत पर लॉन्च किया जाता है, इस बात का इंतजार है। जी हाँ, व्हाट्सएप की बात करते हुए व्हाट्सएप अपने यूजर्स के एक्सपीरियंस को और बेहतर करने के लिए कुछ न कुछ कुछ न कुछ नए अपडेट्स लाता ही रहता है। अब कहा जा रहा है कि भाई व्हाट्सएप पर एक नया फीचर आने वाला है जिसका नाम है स्क्रीन शेयरिंग फीचर। जी हाँ, जो कि मोस्ट अवेटेड फीचर था, काफी ज्यादा काम में आ जाता। जब लॉकडाउन हो चुका था देश में, तब मोस्टली जो भी लोग थे कंपनी में काम कर रहे थे वो जूम या फिर गूगल मीट ऐप का इस्तेमाल कर रहे थे, पर ये टाइम पे ये फीचर अवेलेबल नहीं था व्हाट्सएप पर, जिसके वजह से सब स्विच हो गए थे। अगर डेफिनेटली व्हाट्सएप पर ये फीचर अवेलेबल होता तो व्हाट्सएप काफी यूजर फ्रेंडली ऐप है, तो जरूर से व्हाट्सएप का इस्तेमाल होने वाला था। पर ये फीचर अब आ रहा है, जी हाँ, जहां पर आप स्क्रीन शेयर कर पाओगे, तो ये जो फीचर है वो काफी काम में आ जाएगा, क्योंकि आप व्हाट्सएप पर जो भी कॉन्फ्रेंस वगैरह करोगे, जो ग्रुप में बातें वगैरह होगी, आपको शायद किसी को कुछ सिखाना है तो आप स्क्रीन शेयर करके दिखा सकते हो, सिखा भी सकते हो। और ये जो फीचर है वो फिलहाल बेटा टेस्टिंग मोड पे चल रहा है। कहा जा रहा है बहुत ही जल्दी सभी नॉर्मल यूजर्स के लिए ये रोल आउट कर दिया जाएगा। आप हमें ये बताइए आपको ये फीचर कैसा लगा, आपके लिए यूजफुल है या नहीं, क्या सोच है आपकी इसके बारे में, कमेंट में जरूर से बताइए। काम की डील की बात करते हैं, अगर आपको चाहिए एक नेक बैंड वो भी कम कीमत में, वो भी बेहतरीन ब्रांड के, तो ये जो डील है वो आपके लिए डेफिनेटली काम की होने वाली है। वही जे बी एल के ओर से आने वाले J B L Tune two hundred fifteen B T wireless neckband फिलहाल बहुत ही बेहतरीन कीमत में अभी आपको अमेज़न पर देखने को मिल जा रहे हैं। और यही नेकबैंड के अगर कुछ फीचर्स के बारे में बात करें तो भाई ट्वेल्व पॉइंट फाइव एम एम के डायनेमिक ड्राइवर देखने को मिल जाएंगे, वॉइस असिस्टेंट का इस्तेमाल देखने को मिल जाएगा, फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाता है, टाइप सी पोर्ट दिया गया है और यहाँ पे हमें ड्यूअल पेयरिंग जैसे भी फीचर देखने को मिल जाएंगे, जहां पर हमें नॉइस कैंसिलेशन के लिए माइक भी देखने को मिल जाएगा, ब्लूटूथ फाइव पॉइंट जीरो का सपोर्ट देखने को मिल जाएगा, प्योर बेस देखने को मिल जाएगा। और यही नेकबैंड की अगर कीमत की बात की जाए तो ये भी आपको अमेज़न पर देखने को मिल जा रहा है सिर्फ चौदह सौ निन्यानवे रुपए में। काफी बेहतरीन डील है। वैसे अगर आपको चाहिए तो आप इसे जरूर से चेकआउट कर सकते हो, उसकी जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी।
गेमिंग की बात करते हुए bgmi नाम सुन के खुशी सी छा गई होगी, भाई खबर इससे भी ज्यादा दिल बहलाने वाली हम आप सभी के लिए लेकर आ चुके हैं। भाई ये गेम आज से बहुत सारे लोग खेलने लगे, पर कुछ अभी भी बहुत सारे यूजर्स हैं जहां पर वो लॉगिन नहीं कर पा रहे। तो लॉगिन आपको किस तरीके से करना है वो हम आपको थोड़ी बहुत ट्रिक बता देते हैं। तो यहाँ पर आप जैसे एक बार गेम को ऑन कर लोगे, वहां पर क्राफ्टन का आपको लोगो देखने को मिलेगा। अगर आप लॉगिन नहीं कर पा रहे हो तो आपको उस टाइम पर वाईफाई जो है या फिर आपका फोर जी या फाइव जी जो भी डेटा चल रहा है उन सभी को पूरी तरीके से बंद कर देना है। आप जैसे ही बंद करोगे तो आपको वहां पर एक पॉपअप आ जाएगा कि आप लॉगिन नहीं कर पाओगे। तो जैसे आप उसे क्लोज करोगे तो वहां पर आपको फेसबुक, ट्विटर का लॉगिन देखने को मिल जाएगा। तो फिर से आपको आपका मोबाइल डेटा या वाईफाई चालू कर देना है। जैसे ही चालू करोगे आप फेसबुक पर या ट्विटर पर जो भी आपका जहां पे भी लॉगिन आईडी है वहां पर आप क्लिक कर दोगे तो आपका लॉगिन तुरंत से हो जाएगा। ये ट्रिक डेफिनेटली ट्राई करना, लॉगिन होगा ही होगा, तो ये अच्छी बात है। और अब बात कर लेते हैं भाई bgmi में क्या कुछ हमें नया देखने को मिल जाता है। तो भाई bgmi गेम जैसे ही आ गई है तो वहां पर हमें परमानेंट फोर आउटफिट देखने को मिल जाएंगे, पर ये आउटफिट को हमें अर्न करना पड़ेगा। मिशंस कंप्लीट करने के बाद ही हमें ये आउटफिट देखने को मिलने वाले हैं। जी हाँ, ये परमानेंट आउटफिट है और वैसे एक इंडियन देसी आउटफिट भी देखने को मिल जाता है, तो ये अच्छी बात है। और हम जैसे ही क्रेट आउटफिट शॉप में गए तो वहां पर तो हम खुद शॉक हो गए, क्योंकि वहां पर भर भर के आउटफिट देखने को मिल जा रहे हैं। कौन सा आउटफिट देखे कौन सा ना देखे, इस तरीके की सिचुएशन हो गई थी। और यहाँ पर यूसी की प्राइसेस भी अभी फिलहाल कम चल रही है। अगर आप खरीदने के लिए सोच रहे थे तो ये काफी अच्छा मौका है, जहां पर हमें एक नया मैप भी देखने को मिल जाता है जिसका नाम है नूसा। और ये जो मैप है वो सबसे छोटा मैप है, वन बाय वन किलोमीटर का ये मैप है। और यहाँ पर अभी भी हमें रॉयल पास जो है वो लॉक दिख रहा है, यानी समझ लीजिए कि ये बहुत ही जल्दी शायद आज रात को या फिर कल या फिर एक तारीख को डेफिनेटली रॉयल पास देखने को मिल जाएगा, तो ये अच्छी बात है। और जहाँ पर अभी सीजन भी रिसेट नहीं हुई है, जी हाँ, जिनके पास एस होगा वो एस पर ही है अभी, तो ये भी रिसेट होने वाली है बहुत ही जल्दी, शायद आज रात को ही रिसेट हो जाएगी। और हमें यहाँ पर वॉइस पैक भी देखने को मिल जाते हैं, मॉर्टल का है, ठक का है। और आईओएस प्लेयर को अभी भी ये गेम देखने को नहीं मिल रहे उनके ऐप स्टोर में। कहा जा रहा है आज शाम को ये गेम आ जाएगी ऐप स्टोर में, फिर आप इसे डाउनलोड करके इसे खेल सकते हो। जी हाँ, और bgmi गेम की वापसी को देखकर काफी ज्यादा लोग खुश हो गए होंगे। क्या सोच है आपकी इसके बारे में, कमेंट में बताइए। तो बस आज की tech news यहाँ पे खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पे आप जब से नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कल मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए keep always smiling, stay safe, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।